आकिर खत्म हो ही गए बो रिष्टे उन लोगों से जिन्हें मिलके ए लगा था कि ए लोग जिन्दगी वर साथ देंगे जूट किसी वी रिष्टे का अंद करने में एहम बोमिका निवाता है इसी लिए जूट नहीं बोलना चाहिए जीवन में यदि खुस रहना है तो अधिक ध्यान उन चीजों पर दें जो आप के पास है उस पर नहीं जो दूसरों के पास है पीठ पीछे नफरत सामने प्याद आज कल की दुनिया का यही है कारोबाद साप घर पर दिखाई दे तो लोग डंडों से मारते हैं और यद साप सिवलिंग पर दिखाई दे तो दूद पिलाते हैं लोग सम्मान आपका नहीं आपके इस्थान और इस्तितिका करते हैं खुद की समझधारी भी एहमियत रखती है बरना अरजुन और दुरियोधन के गुरू एक ही थे छोटी सी जिन्दगी ने बड़ा सबक सिखा दिया रिष्टे सब से रखो लेकिन उम्मी किसी से नहीं जिन्दगी का सफर मानो तो मौज है बरना समस्या तो रोज है तुम नीचे गिर के देखो कोई नहीं आये का उठाने तुम जरा उड़कर देखो सब आयेंगे गिराने पराई इस्तिरी विस्तर में साथ दे सकती है मगर जब इनसान बीमार पड़ता है तब अपनी पत्नी और परिवार के सिवा कोई काम नहीं आता इसलिए अपनी पत्नी और परिवार से ही प्यार करें